Desh की sachai, सच छुपने नहीं देंगे। हरियाणा में विधानसभा चुनाव सर पर है और राजनीतिक उथल पुथल भी जोरों पर है। पिछले दिनों आपने देखा ही होगा, खट्टर सरकार को बदलकर खट्टर से मुख्यमंत्री का पद छीनकर और क्या कहते हैं सैनी साहब को दे दिया गया और इस तरह वहाँ कई चेहरे बदले गए और उसके बाद चौटाला से भी रिश्ते भाजपा के तीखे हो गए। और अब तक जो माहौल है उसमें ऐसा लग रहा है कि मुकाबला वहाँ भाजपा और कांग्रेस के बीच आर पार है, लेकिन छोटे छोटे दल भी वहाँ प्रभावी हैं। जहाँ आम आदमी पार्टी भी चुनाव लड़ेगी, वहाँ एएसपी, बीएसपी, इस तरह की कई पार्टियां भी चुनाव मैदान में रहने वाली हैं, जबकि दुष्यंत चौटाला भी ताल ठोके रहेंगे। अब किस तरह का गठबंधन होता है वो तो वहाँ के लोग जानेंगे। हरियाणा से हैं, बहुत सक्रिय हैं किसान आंदोलन में, खूब आपने इन्हें देखा होगा, बहुत ज़बरदस्त लड़ाई लड़ते। क्या हरियाणा का रहेगा माहौल?
पहले तो भाई आपको जय भीम, जय ज्योति, अस्सलाम वालेकुम। और देखिए, आपने हरियाणा की बात करी है तो हरियाणा में निश्चित है, थोड़ी सी चूक हुई है, चाहे केंद्रीय नेतृत्व की हम बात कर लें, चाहे हरियाणा के अंदर दबंग जो अपने आप को कहने वाले हुड्डा, उनकी गलती कहें। हम हरियाणा के अंदर 8 सीटें जीतने जा रहे थे इंडिया का Lok Sabha में, और हम बड़ी ताकत के साथ में लगे हुए थे भाई किसी भी तरीके से बीजेपी को 2 पे समेट के रख दें।
Lok Sabha
लेकिन कहीं ना कहीं भूपेंद्र हुड्डा की नाकामी की वजह से वहाँ पे हरियाणा के अंदर 5-5 पे रहे हैं। लेकिन अब सवाल यही आ रहा है कि हाँ, अब विधानसभा पे आ रहे हैं ना, अब उन्होंने जो गलती करी है, जो ठीकरा फूटा है, तो अब विधानसभा में बदला लेंगे।
विधानसभा आप सर पर है, उनको बताइए।
आज ये है, अगर टिकटों का वितरण सही तरीके से एनबीसी को, जो 30 से 40% आबादी है, मूल पिछड़ा वर्ग, अगर भूपेंद्र हुड्डा या उसके सहयोगी दल या सोनिया गांधी, राहुल गांधी अगर ये गलती करेंगे तो ये देख लियो, जो 75 पार का नारा देने वालों का जो हाल हुआ था और दुष्यंत चौटाला को जीजा कहना पड़ा, मैं शब्द बढ़िया वाला यूज कर रहा हूं, बीजेपी ने सरकार चलाई, अगर ये एनबीसी को नहीं देते तो इसका मतलब सीधा है, आप मान लीजिए कि किसी भी तरीके से कांग्रेस की वापसी नहीं हो सकती।
यस, हाँ, मतलब आपका सीधा सवाल है, जिसकी जितनी संख्या भारी उसकी उतनी हिस्सेदारी होनी।
हिस्सेदारी बिल्कुल बिल्कुल। अगर हमारे को पूरा का पूरा एनबीसी को अगर वहां पे 25 से 30 टिकटें 90 विधानसभा में से अगर 25 से 30 की अगर वो बात करते हैं तो एक तरफा होगा। 85 से 80 सीटें कांग्रेस जीत करके हरियाणा में वापसी करेगी और बीजेपी का, आरएसएस का बिल्कुल सुपड़ा साफ।
मतलब माहौल है, नेतृत्व अगर गंभीर होगा और सबको उचित अवसर मिल जाएगा, सारी बिरादरियों का अगर ख्याल रखा जाएगा तो बात बनेगी, अन्यथा नहीं बनेगी।
ये हमारी बात नहीं है, राहुल गांधी ने पूरे देश के अंदर एक्सरे की बात कही है। एक्सरे की बात को लेकर हम कह रहे हैं, अगर मेरे इस हाथ में फ्रैक्चर है तो इसका एक्सरे हो। अगर मूल पिछड़ा वर्ग एनबीसी अगर कमजोर है, 90 विधानसभाओं में आज तक उनका 40% का वोट लिया गया है। शेड्यूल कास्ट को राजनीतिक हक है, ब्राह्मण क्षत्रिय को राजनीतिक हक है, जाट वहां
आबादी के अनुपात में नहीं है। देखिए, मैं इसको करेक्ट करूं, जो सीटें रिजर्व कर दी गई, सामान्य सीटों से किसी शेड्यूल कास्ट को जल्दी कांग्रेस भाजपा लड़ाती नहीं है।
नहीं लड़ाती ना, नहीं लड़ाती।
ये भी एक सवाल है, क्यों?
वही हम क्यों? अभी देखिए, हमने हिसार से बहन शैलजा जी के लिए कहा कि आप रिजर्व सीट छोड़ दीजिए, आप सिरसा को छोड़ें, सिरसा पे तो कोई इनको जीत के आएगा। आप हिसार Lok Sabha है जहां मूल पिछड़े वर्ग का 80% वोट है, अगर वहां से वो आ जाती या किसी एनबीसी को वहां पे अगर टिकट दे देते तो वो टिकट जीत जाते। लेकिन वहां पे भी भूपेंद्र हुड्डा ने अपने चहीते को, जेपी को वहां पे टिकट दिया और वो जीते हैं। तो यही करें, जो जाटा शाही है और जो हुड्डा शाही है, अगर राहुल गांधी इस पर ब्रेक नहीं लगाएंगे तो फिर सत्ता जा सकती है। सत्ता हाथ में आई हुई है। हम तो आपके
मतलब माहौल बना हुआ है।
माध्यम से तमाम हरियाणा वासियों को एक बात कहना चाह रहे हैं, अगर एनबीसी की अनदेखी होगी तो कांग्रेस और बीजेपी का सुपड़ा साफ होगा और किंग मेकर की भूमिका में हम अपना झंडा उठाएंगे और हर विधानसभा के अंदर कांग्रेस और बीजेपी को धूल चटाने का काम।
कोई भनक आपको छोटे मोटे गठबंधन की मुझे सुनने में आया कि चंद्रशेखर जी दुष्यंत चौटाला से बात कर रहे हैं, कोई बात चल रही, कुछ नया गठबंधन भी आ सकता है क्या?
देखिए, हरियाणा के अंदर बिल्कुल एएसपी का हो सकता है, क्योंकि बीएसपी का तो नहीं होगा, क्योंकि सिचुएशन इस टाइप की है। जेजेपी को कोई घास डालने वाला है नहीं, इंडियन लोकदल की हालात खराब है, तो अब दो ही रह गए। इनको हक अधिकार दो और आप सत्ता में आओ। अगर आप इनको हक अधिकार नहीं दोगे तो आपने देख लिया 2-2 5,000 5500 वोटों पे Lok Sabha जेजेपी और इंडियन लोकदल रुक गई है। इससे साफ संदेश है कि एनबीसी का जो वोट है, मूल पिछड़े वर्ग का वोट है, वो एक साइड में अपनी राजनीतिक हिस्सेदारी की मांग कर रहा है।
मतलब अब ये हिस्सेदारी की बात सब जगह उठ गई है, तो हरियाणा में भी अब ये आवाज़ उठने लगी है कि जिसकी जितनी संख्या भारी उसकी उतनी हिस्सेदारी, और नहीं चलेगी हकमारी, हर हाल में, चाहे कांग्रेस हो या भाजपा। और राजनीतिक विश्लेषक का कहना है कि भारतीय जनता पार्टी के सफलता का कारण भी यही था कि उसने नॉन जाट नॉन ब्राह्मण फेस को तवज्जो दिया, टिकट दिया और वो जीत कर आ गए। भारत कांग्रेस के अंदर वहाँ पर एक विशेष जातियों का वर्चस्व है, टिकट बांटने से लेकर सरकार चलाने तक, जिसके कारण कठिनाइयों का सामना कांग्रेस को करना पड़ता है। तो यदि कांग्रेस का शीर्ष नेतृत्व इस फार्मूले को समझ लेती है और इस पर अमल करती है तब तो सरकार बन सकती है, अन्यथा रास्ते में रोड़े आ सकते हैं। ये कुल मिलाकर हरियाणा का माहौल है। और ग्राउंड पर भी चलेंगे, अभी समय है, बहुत जल्द आपको ग्राउंड से भी हम लोग दिखाएंगे कि आखिर हरियाणा का माहौल क्या है। लेकिन एक बात आपको याद रखना होगा कि बहुजन समाज प्रत्यक्ष अप्रत्यक्ष अब हिस्सेदारी की बात करना शुरू कर चुका है और अब वो किसी झंडे का मोहताज नहीं रह रहा। उसे जो दल तवज्जो देते हैं वोट उसी की तरफ ट्रांसफ़र हो जा रहा है। ऐसा उत्तर प्रदेश, बिहार और हरियाणा में देखा गया है।
देखिए, एक चीज़ और मैं बताना चाहूँगा, छोटी सी इसमें जोड़ना चाहूँगा। अभी Lok Sabha में जैसे कि हमने बार बार शैलजा जी से मुलाकात करी, राहुल जी से करी, और न जाने कितने जो प्रभारी जो बना रखे थे हरियाणा के, हमने कहा कि भाई हमारे को भी आबादी के हिसाब से टिकट दो, उन्होंने इनकोर किया। लेकिन 10 Lok Sabha में हमारे प्रत्याशी निर्दलीय लड़े और वो 5-5 7-7 हज़ार वोट लेके खड़े हैं। इसका साफ संदेश है कि अब ये लारा चलेगा, बिल्कुल ये लारा लप्पा नहीं चलेगा जी।
दो चार सीट हरा भी दिए हैं। ये चीज़ चल रहा है, वोट कटुआ जिसको कहते हैं, दरअसल वो वोट कटुआ नहीं है, बल्कि वो एक क्या कहते हैं, सावधान करने के लिए आपको एक सूचना, एक अलार्म है कि यदि आप सचेत सावधान नहीं होंगे तो ऐसा ही होगा। बहरहाल बने रहें, फिर हम अगली रिपोर्ट आपको इसी तरह से देंगे।